जय हिंद दोस्तों, welcome to TECHNO FUNDA become wealthy. आज हम लोग TECHNO FUNDA में मेघमणि ऑर्गेनिक लिमिटेड के बारे में बात करेंगे। पहली बार हम लोग 110 के आसपास में TECHNO FUNDA में इसका डिस्कशन किया था, लेकिन अभी इसका रिजल्ट खराब आया, करीब करीब 10% प्राइस गिर चुका है। तो पहले हम लोग Techenical Analysis करेंगे, उसके बाद Fundamental Analysis करके देखेंगे इस स्टॉक के साथ इन्वेस्टेड रहा जाए कि नहीं। इस video में पहले हम लोग टेक्निकल चार्ट का एनालिसिस करेंगे, उसके बाद इसका खराब रिजल्ट क्यों आया है वो देखेंगे, उसके बाद एग्रो एंड पिगमेंट डिवीजन का डिस्कशन करेंगे। ये है यूएमएल का वीकली चार्ट। वीकली चार्ट में हम लोग इधर में 110 के आसपास पहली बार TECHNO FUNDA में इसका अपडेट किया था। उस टाइम में बताया था कि 110 के आसपास 1 से 2% खरीदा जा सकता है और 120 के ऊपर क्लोज होते ही हायर हाई बन जाएगा, तब 3 से 4% खरीदना है। उस टाइम में स्टॉप लॉस रहेगा 105 के नीचे, वीकली क्लोजिंग बेसिस में बंद हो जाएगा, तब स्टॉप लॉस ले लेना है और टारगेट रहेगा 150। लेकिन क्वार्टरली 3 का रिजल्ट खराब आया है, इसलिए प्राइस 10% गिर गया। अभी क्लोजिंग दिया है 98 पर। इधर में देखें तो 91 के आसपास एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग लॉन्ग टर्म सपोर्ट है, इसके आसपास आप 3 से 4% खरीद सकते हैं। उस केस में आपका स्टॉप लॉस रहेगा 80 के नीचे, वीकली क्लोजिंग बेसिस में बंद हो जाएगा तो स्टॉप लॉस ले लेना है और हम लोगों का टारगेट वही 150 टारगेट रहेगा। और हम लोग आगे जाके फंडामेंटली देखेंगे इसका दो कैपेक्स, वन एग्रोकेमिकल का मल्टीपर्पज प्लांट और पिगमेंट डिवीजन का टाइटेनियम डाइऑक्साइड का प्लांट ऑनलाइन हो चुका है, इसलिए ये दोनों रेवेन्यू में धीरे-धीरे कंट्रीब्यूट करेगा तो 91 के आसपास अच्छा सा बेस लेके बाउंस बैक दिखा सकता है। अभी देख लेते तो एमओएल का रिजल्ट खराब क्यों आया था। Q three F Y twenty three के अंदर में देखें तो एग्रोकेमिकल डिवीजन में इसका कैपेसिटी यूटिलाइजेशन था 75 टू 80%, पिगमेंट डिवीजन के अंदर में 55 टू 60%। पिगमेंट डिवीजन के अंदर में देखें तो क्यू थ्री में वॉल्यूम वाइज सेल्स कम हुआ है और प्राइस भी कम था, क्योंकि रशिया यूक्रेन का वार, यूरोप में रिसेशन का डर और यूएसए में हाई इन्फ्लेशन का डर, तो पूरा सब मिला के ग्लोबल डिमांड बहुत ही कम था और ऊपर से कंपनी के अंदर में हाई रॉ मटेरियल था, उसको लो फिनिश प्रोडक्ट में बेचना पड़ा और ऊपर से क्यू थ्री के अंदर में एक फायर इंसिडेंट हुआ, तो ये सब मिला के पिगमेंट डिवीजन का रिजल्ट बहुत ही खराब था। तो आगे 2-3 क्वार्टर में मैनेजमेंट पिगमेंट डिवीजन में रिकवरी आशा कर रहा है। एग्रोकेमिकल डिवीजन के अंदर में देखें तो हर प्रोडक्ट का प्राइस घटा था क्योंकि ग्लोबली डिमांड कम था, लेकिन मैनेजमेंट आशा कर रहा है कि आगे और प्राइस डाउन नहीं होगा, क्योंकि चाइना में जो कोविड था, लॉकडाउन था, वो भी खुल गया है और यूरोप अमेरिका जो इम्पैक्टेड हुआ था रशिया यूक्रेन वार की वजह से, वो भी थोड़ा-थोड़ा नॉर्मलाइज होते हुए दिख रहा है। तो आगे जाके एग्रोकेमिकल प्रोडक्ट का प्राइस और ज़्यादा गिरेगा नहीं, इधर से स्टेबल होके धीरे-धीरे इंक्रीज होगा। अभी देख लेता हूँ एग्रोकेमिकल डिवीजन में कैपेक्स के बारे में। MOL multipurpose agrochemical plant नवंबर 2022 में कमीशनिंग कर चुका है, जो कि अभी स्टेबलाइजिंग फेज में है और ये एफ वाई ट्वेंटी फोर के दौरान 300 से 350 करोड़ रेवेन्यू में कंट्रीब्यूट करेगा। Meghmani organic nano urea production करना चाहता है, इसलिए ये इफ्को के साथ एग्रीमेंट कर रहा है। तो एक प्लांट बिठाएगा जिसके दौरान 150 करोड़ खर्चा होगा, जो ऑपरेशनल हो जाएगा Q four F Y twenty four में, और इसके दौरान ये पूरा साल के दौरान 5 करोड़ बॉटल ये प्रोडक्शन करेगा। और इंडियन गवर्नमेंट भी नैनो यूरिया को ज़्यादा प्रमोट कर रहा है, क्योंकि कन्वेंशनल यूरिया में इंडियन गवर्नमेंट 2.5 लाख करोड़ सब्सिडी देना पड़ता है, इसलिए नैनो यूरिया को ज़्यादा प्रमोट कर रहा है। इफको एमओएल छोड़ के आरसीएफ एनएफएल के साथ एग्रीमेंट कर चुका है नैनो यूरिया में। ये सब ओपन मार्केट में सेल करेगा। कन्वेंशनल यूरिया बैग का प्राइस होता है 265 पर 45 केजी बैग, करीब करीब 2000 रुपीज सब्सिडी देने के बाद। लेकिन नैनो यूरिया 500 एम एल बॉटल का प्राइस जो होता है 240 रुपीज, कोई सब्सिडी छोड़ के। इसलिए इंडियन गवर्नमेंट नैनो यूरिया को ज़्यादा प्रमोट कर रहा है। एमओएल अभी तक कोई नैनो यूरिया में कोई रेवेन्यू गाइडेंस, मार्जिन गाइडेंस नहीं दिया है, वो आगे जाके देगा। अभी पिगमेंट सेगमेंट के अंदर में देखें तो ये फेज 1 टाइटेनियम डाइऑक्साइड का कैपेक्स जनवरी 2023 में कर चुका है, जिसका कैपेसिटी है 16,500 टन पर एनम और ये पूरा साल के दौरान 200 प्लस करोड़ रुपीस का रेवेन्यू जनरेट करके देगा। और सेकेंड फेज का जो कैपेक्स है वो Q three F Y twenty four में कमीशन होगा, उसका भी कैपेसिटी होगा 16,500 टन पर एनम। ये सब छोड़ के भी एमओएल एक कैप्टिव पावर प्लांट बिठा रहा है जो thermal base coal base power plant होगा। अभी देख लेता हूँ मैनेजमेंट फ्यूचर गाइडेंस क्या दे रहा है। एमओएल का जो फायर इंसिडेंट हुआ था उसके दौरान 43 करोड़ नुकसान हुआ है, लेकिन इंश्योरेंस था तो इसलिए 39 करोड़ ही इंश्योरेंस के दौरान 3 टू 4 मंथ के अंदर में वो पैसा मिलेगा, लेकिन 4 करोड़ एमओएल का नुकसान झेलना पड़ेगा।
इसका एग्रोकेमिकल डिवीजन के अंदर में देखें तो हाई रॉ मटेरियल जो इन्वेंट्री था वो Q2 and Q3 में कंज्यूम हो चुका है, इसलिए Q4 से इसका एबिटा मार्जिन इंप्रूव होगा जो कि 18 टू 90% रेंज में आ जाएगा। और पिगमेंट सेगमेंट के अंदर में देखें तो इसका हाई कॉस्ट इन्वेंट्री अभी तक है जो कि आगे Q4 तक कंज्यूम होगा, तो इसलिए एक या तो दो क्वार्टर और प्रेशर में रहेगा, उसके बाद धीरे धीरे पिगमेंट सेगमेंट भी रिकवरी हो जाएगा। लेकिन मैनेजमेंट कॉन्फिडेंट है अगले क्वार्टर से ही ये 14% के आसपास एबिटा मार्जिन ये मेंटेन कर पाएगा। तो इसका इवेंट वाइज कैपेक्स देखे तो एग्रोकेमिकल मल्टीपर्पज प्लांट नवंबर 2022 में कमीशन हो चुका है। टाइटेनियम डाइऑक्साइड का फेज वन कैपेक्स कमीशन हो चुका है जनवरी में, जिसका कैपेसिटी है 16,500 टन। और सेकेंड फेज टाइटेनियम डाइऑक्साइड का कैपेक्स Q4 FY twenty four में कमीशन होगा। और नैनो यूरिया प्लांट का कैपेक्स कमीशन होगा Q4 FY twenty four में। तो अभी ये दो प्लांट या कैपेक्स ऑनलाइन आ चुका है, तो अगले फाइनेंशियल ईयर में 550 करोड़ के आसपास रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करेगा, तो मतलब 20 टू 25% रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करेगा। और इधर से ग्लोबल मैक्रो इकोनॉमिक धीरे धीरे रिकवरी होगा तो प्राइस भी धीरे धीरे इधर से रिकवरी होके टारगेट दिखा सकता है। तो ये रहा दोस्तों एमओएल का TECHNO FUNDA अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you दोस्तों।